साथियों नमस्कार, सभी को नमस्कार। आइए मेरे दोस्त, अब <clears throat> फाइनली सब कुछ रेडी है और मैं आपकी सेवा में बिल्कुल तैयार हूं। तो आप लोग भी तैयार हो जाइए और आइए आज की क्लास की शुरुआत किया जाए। हाँ, आज वन आवर मेरे दोस्त वेट लेट क्लास स्टार्ट हुआ। ये लेट नहीं, प्री इंफॉर्मेशन आपको दे दिया गया था कि ये क्लास ग्यारह बजे से आज, सिर्फ आज लाइव होगी और बाकी सब दिन जो टाइम रहता है उसी टाइम पर लाइव होगी। तो <coughs> चलिए सीधे सीधे क्वेश्चन पर आते हैं, बात ज़्यादा नहीं, टू द पॉइंट काम करते हैं। सात संतरे और अट्ठाईस सेब, बाईस आमों के पेड़ों पंक्तियों में इस प्रकार लगाया जाना है कि प्रत्येक पंक्ति में केवल एक ही किस्म के पेड़ हों, पेड़ की संख्या समान हो। इस प्रकार लगाए गए पेड़ों की संख्या, पेड़ों सॉरी इस प्रकार लगाई गई पेड़ों के पंक्तियों की न्यूनतम संख्या क्या होगा। अब देखो मेरे दोस्त, तीन वेराइटी का पेड़ है, संतरा का पेड़ है, एप्पल का पेड़ है और मैंगो का पेड़ है। इन तीनों प्रकार के पेड़ों को समान संख्या में पंक्तियों में लगाना लगाना है और कहता है कम से कम कितने पंक्ति बनेंगे। अगर पंक्ति को कम से कम बनाना है तो हर पंक्ति में पौधे की संख्या मैक्सिमम रखना होगा, क्योंकि हर पंक्ति में जब ज्यादा से ज्यादा पौधा रहेगा तभी कम से कम पंक्ति बनेंगे। यानी बात स्पष्ट हो गया मेरे दोस्त कि ये हमारे पास सात संतरे, अट्ठाईस सेब और बाईस आमों के पंक्तियों को अगर पंक्ति इस तरीके से सजाना है पंक्ति में कि एक प्रकार के पंक्ति में एक ही प्रकार के पौधा रहे और कम से कम पंक्ति बने। <coughs> कम से कम पंक्ति तभी बनेगा जब हर पंक्ति में अधिक से अधिक पौधे रहेंगे, है ना। और जिसके अधिक से अधिक होने का सेंस आता है वही एचसीएफ से आता है। तो सात संतरे, अट्ठाईस सेब और मेरे दोस्त बयालीस मैंगो, ये तीन प्रकार के पौधे हैं। हमें इनका एचसीएफ लेना होगा। जैसे ही एचसीएफ लेंगे सात आएगा। ये सात जो है ना मेरे दोस्त, हर पंक्ति में, हर पंक्ति में पौधे की संख्या है। अब ये देखिए, सात सात पौधे की अगर पंक्ति बनाते हैं तो यहाँ एक पंक्ति बनेगा, यहाँ चार पंक्ति बनेगा और यहाँ पर छह पंक्ति बनेगा। यानी टोटल कितने पंक्ति हो जाएंगे, तो टोटल ग्यारह पंक्ति हो जाएंगे। यानी मेरे दोस्त इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ग्यारह हो जाएगा। आई होप कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर, दो नंबर क्वेश्चन। अब देखिए दो नंबर क्वेश्चन क्या है।
दस सेबों के नमूने में एक सेब, ठीक है, औसत भार की गणना की गई 104 ग्राम के रूप में की गई है। कहने का मतलब साफ है कि 10 सेबों के नमूने हैं जिनका एवरेज क्या है 104 ग्राम। बाद में यह पता चला कि प्रत्येक सेब का वजन 20 ग्राम कम दिखाता था वो तराजू, तो उस नमूने में एक सेब का सही औसत क्या होगा? मेरे दोस्त आप बताओ, पहले आपको 104 ग्राम ई आपको एवरेज दिखाता था, ठीक है, बाद में क्या हुआ पता चला, बाद में पता चला कि प्रत्येक सेब का वजन 20 ग्राम कम दिखा रहा है। तो 10 सेब में प्रत्येक का वजन अगर 20 ग्राम कम दिखाएगा, इसका मतलब यह है कि 200 ग्राम कम वजन का यूज हुआ है। अब 200 ग्राम अगर कम वजन का यूज हुआ है, इस बात को थोड़ा समझिएगा। अगर 200 ग्राम कम वजन का यूज हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि मेरे दोस्त हमारा जो नया एवरेज होगा या सही एवरेज होगा वो 104 ग्राम से ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि 104 ग्राम एवरेज तब आया है जब हम 200 ग्राम कम वजन ट्रीट किए हैं। अगर सही वजन लेते तो 200 ग्राम और होता, तो 200 ग्राम और होता मेरे मित्र, 200 ग्राम और होता कितने सेब का? 10 सेब का, यानी औसतन 20 ग्राम वजन और हो जाता। तो औसतन 20 ग्राम वजन अगर और होता तो मेरे दोस्त सही औसत 124 ग्राम होता। I hope कि आपको समझ में ये बात आ रहा होगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते चलिए। ये कहता है मेरे दोस्त, रवि और राजेश ने एक आ, ने एमटेक प्रोग्राम में प्रवेश लेने के लिए परीक्षा में भाग लिया। रवि को राजेश से आठ अंक अधिक मिले हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, हम रवि को अगर मान लेते हैं, सॉरी राजेश को मान लेते हैं एक्स अंक मिला है, तो रवि को एक्स प्लस आठ अंक मिला है, हाँ या ना? आप कहेंगे हाँ सर। तो मेरे दोस्त अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन रवि को एक्स प्लस एट अंक मिला है, जबकि राजेश को कितना मिला है? केवल और केवल एक्स मिला है। तो रवि को राजेश से आठ अंक अधिक मिले हैं और उसके प्राप्त अंक उनके प्राप्तांकों के योगफल का बावन परसेंट है। किसका? ये जो लिखा है उसके प्राप्त अंक, ये किसका प्राप्त अंक की बात कर रहा है? रवि की बात कर रहा है। कह रहा है कि रवि का जो प्राप्त अंक है, रवि का जो प्राप्त अंक है।
समझते रहिएगा। रवि का जो प्राप्त अंक है उन दोनों के प्राप्त अंकों के योगफल, रवि का प्राप्त अंक दोनों के योगफल के बावन परसेंट के बराबर है। अगर हम इसको ध्यान देंगे, तेरह चौके बावन, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस से इधर देखेंगे ये पच्चीस एक्स और प्लस में दो सौ हो जाएगा और बराबर ये छब्बीस एक्स प्लस एक सौ चार होगा। छब्बीस एक्स मेरे दोस्त आके इधर घट जाएगा तो माइनस एक्स और ये उधर जाएगा माइनस नाइन्टी सिक्स यानी एक्स का मान नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। तो मित्र मेरे अगर ये हमारा नाइन्टी सिक्स हो गया तो ये कंफर्म एक सौ चार हो जाएगा, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हमारा नाइन्टी सिक्स और एक सौ चार होगा। I hope कि आप सभी को समझ में आ रहा होगा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। बड़ी ईमानदारी से आप लोग मेरे दोस्त बढ़ते रहिए और चलते रहिए। देखिए क्या लिख रहा है, एक जौहरी एक सोने की मेरे दोस्त पेडेंट बनाता है, वह उसे बनाने के लिए तांबे के 50 ग्राम वजन का यूज करता है। यदि एक केजी तांबे की कीमत 420 ग्राम है तो आभूषणों में उपयोग किए गए तांबे की कीमत क्या होगी? मेरे दोस्त हम ये देख रहे हैं एक केजी तांबे की कीमत है 420, ठीक है। हमें कह रहे हैं आभूषण में उपयोग किए गए तांबे की कीमत क्या होगा। तो हमें तो ये बात पता है कि ये सोने का जो पेडेंट बना रहा है उसमें तांबा का 50 ग्राम ही इस्तेमाल किया है, केवल 50 ग्राम, ठीक है। तो आपको तो पता है ना दोस्त, क्या जरा सोचिए, आप जो सोना का पेडेंट बना रहे हैं उसमें तांबा तो 85 ग्राम यूज किए हैं और आप पूछ यही रहे हैं कि आभूषण में उपयोग किए गए तांबे की कीमत, तो आभूषण बनाने में आपने केवल 50 ग्राम तांबे का यूज किया है, तो इसी 50 ग्राम तांबे का जो मूल्य होगा वो आभूषण में उपयोग किए गए तांबे की कीमत के बराबर होगा। हम जानते हैं एक केजी तांबे का कीमत 420 है, एक केजी का मतलब होता है 1000 ग्राम, 1000 ग्राम का कीमत अगर 420 है तो मित्र मेरे एक ग्राम की कीमत 420 और बटे 1000 होगा। हमें क्या करना है, पचास ग्राम तांबे का कीमत निकालना है, तो 420 और बटे में 1000 और इंटू मेरे दोस्त हमारा 50। अब यहां से हम देखेंगे तो दो जीरो से दो जीरो हमारा चला जाएगा, ये फाइनली हमारा 21 होगा, यानी 21 rupees is the answer of this question. बढ़ते रहिए और मेरे दोस्त आगे चलते रहिए। और मेरे भाई मैं एक और बात आपको बता देता हूं, प्लेटफॉर्म टीचर नाम का एक नया टेलीग्राम चैनल बनाया गया है और उसी पर आप सभी के लिए सारे मटेरियल, सारे नोट्स डाले जा रहे हैं। प्लेटफॉर्म टीचर्स, ठीक है, टीचर से संबंधित सारा नोट्स वगैरह वहीं पे डाला जाता है, तो आप लोग जरूर उस टेलीग्राम पर ज्वाइन कर जाएंगे। आइए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए ये क्वेश्चन है कि रीना अपने घर से निकलकर तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है और वह एक जन्मदिन पार्टी में 20 मिनट देरी से पहुंचती है। अगर वह चाल बढ़ाकर चार की स्पीड से जाए तो 30 मिनट पहले पहुंच जाती है। घर से जन्मदिन वाले जन्मदिन पार्टी के बीच की दूरी क्या होगी? देखिए पहली बार में क्या हुआ मेरे दोस्त, पहली बार में वो 20 मिनट लेट पहुंची है और दूसरी बार में वो 30 मिनट पहले पहुंची है। अगर हम गैप देखने चले जाएंगे तो हमें समय का गैप 50 मिनट दिखेगा। अलग-अलग चाल से जब एक ही दूरी तय की जाएगी और दोनों ही चाल से लगने वाले समय का गैप मालूम रहेगा तो वो दूरी होगा चालों का गुणनफल बटे चालों का अंतर, और इनटू मेरे दोस्त आपने पढ़ा होगा टाइम का गैप। ठीक है, एक स्पीड चार है, एक स्पीड तीन है, ये चार माइनस तीन होगा और टाइम गैप आपका पचास मिनट है, इसको घंटे में कन्वर्ट कर लीजिए। जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, छह दूनी बारह, तो यहां से दस किलोमीटर इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। उम्मीद है कि समझ में आपको आया होगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छह की ओर। हमसे कहा गया कि एक, दो, तीन, चार और पांच, इन सब का माध्य है ट्वेंटी। माध्य बराबर sigma F X by sigma F आप पढ़े होंगे। सभी चरमानों का योग बटे चरमानों की संख्या, सबको जोड़ेंगे तो हो जाएगा three x, four x, five x, यानी कि जोड़ के हमारा फाइव एक्स और माइनस ये तीन, तीन, छह और चार दस। पांचों टर्म को एक, दो, तीन, चार, पांच, पांचों टर्म को जोड़ने से ये आएगा। तो मेरे मित्र योगफल में पदों की संख्या से भाग देंगे तो आपका मेरे दोस्त एवरेज आ जाएगा। फाइव एक्स और माइनस टेन बराबर वन हंड्रेड हो जाएगा। फाइव एक्स का मान वन हंड्रेड टेन, तो एक्स का मान क्या होगा, बाईस हो जाएंगे। यहां हमसे क्या मांगा है, पहले दो प्रेक्षण का माध्य। पहला दो प्रेक्षण हमारा x और x minus one है, तो मेरे दोस्त x का मान तो हमारा बाईस हो गया है और बाईस माइनस एक हमारा इक्कीस हो जाएगा। अगर इसका हमें माध्य चाहिए तो दोनों को जोड़कर दो से भाग दे दो। ये फोर्टी थ्री अपॉन टू जो है इक्कीस दशमलव पांच हो जाएगा। यही इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। क्या उम्मीद करें कि समझ में आया होगा? बिल्कुल समझ में आया होगा। आइए हम छह नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
मेरे दोस्त कह रहा है सात नंबर क्वेश्चन, P दो से विभाज्य है <coughs> और Q तीन से विभाज्य है, तो निम्नलिखित में क्या सत्य होगा? तो मेरे दोस्त देखो, अगर P दो से विभाज्य है और Q हमारा तीन से विभाज्य है, तब तो मेरे दोस्त ये कंफर्म है कि ये हमारा इवन नंबर है जो दो का मल्टीपल है, और ये हमारा क्या है मेरे दोस्त, तीन से विभाज्य है, यानी कि थ्री एम के फॉर्म का है। ठीक है, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कौन सा इंफॉर्मेशन सही होगा? पहला इंफॉर्मेशन चेक कर लेते हैं। मित कह रहा है कि P प्लस यू क्यू छः से कटेगा, तो आप ही जरा सोचिए, दो से कटने वाली नंबर तो हम चार भी ले सकते हैं, तीन से कटने वाली नंबर हम छः भी ले सकते हैं, तो क्या इन दोनों का योगफल जो आएगा क्या वो छः से कटेगा? बिल्कुल भी नहीं कटेगा, हमेशा कटना चाहिए ना। अब ये देखिए कह रहा है P प्लस क्यू जो है ना वो पांच से कटेगा। अरे भैया P दो से कटने वाली नंबर है, हम उसे दो भी मान सकते हैं, Q तीन से कटने वाली नंबर है, हम इसे नौ भी मान सकते हैं, तो क्या मेरे दोस्त इसका योगफल पांच से कटेंगे? बिल्कुल भी नहीं कटेंगे, है ना। लेकिन ये मेरे दोस्त हमेशा सही होगा, क्यों? क्योंकि P आ, दो से कटने वाला है तो आप दो का कोई भी मल्टीपल मान सकते हैं, Q तीन से कटने वाला है इसको तीन का कोई भी मल्टीपल मान सकते हैं। जब इसको गुना करेंगे तो ये हमेशा छह का मल्टीपल आएगा, यानी ये कि छह से कट जाएगा। क्या कोई परेशानी है? नहीं होना चाहिए। चलिए मेरे दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। आप सब लोग यहाँ पे देख रहे हैं फास्ट रिवीजन कोर्स अंतिम क्षण में आपके लिए चल रहा है। जो भी आप में से कोई इच्छुक हो जल्दी से फास्ट रिवीजन करने का, तो मेरे दोस्त वो उसमें शामिल हो सकते हैं। देखिए हमारे पास एक त्रिभुज है जिसमें BD का मान हमें पांच दिया है, पूरा BC साढ़े सात, जिसमें ये पांच तो ये हमारा हो जाएगा ढाई। ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें कोण ए का बाइसेक्टर मेरे दोस्त AD है, हमें कहा कि AB और AC का मान क्या होगा। आपको तो पता होगा किसी त्रिभुज में किसी कोण का बाइसेक्टर आधार को उसी अनुपात में बांटती है जो अनुपात उसके शेष भुजा का होता है। यानी मेरे दोस्त BD और DC का जो रेशियो होता है, BD और DC का जो रेशियो होता है वही हमारे AB और AC का भी होता है। अगर हम BD की बात करें तो पाँच हो जाएगा, DC हमारा ढाई है, बराबर ये AB अपॉन AC हो जाएंगे। कहने का मतलब ये दो अनुपात एक हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि ये चीजें आपको समझ में आई होगी। ऑप्शन नंबर मेरे मित्र बी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। अब देखिए ये क्या है, मित्र मेरे, ये हमें कहा कि आपके पास एक मेरे दोस्त ट्रायंगल है ए बी और सी, ठीक है, ए बी सी एक हमारे पास ट्रायंगल है। हमें कहा गया कि ए बी पर एक पॉइंट डी है और ए सी पर एक पॉइंट ई है। मित्र मेरे, जब हम इसको मिलाते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, एडी का जो मान है वो ए बी का वन फोर्थ है, यानी अगर हम चाहें यहाँ पर तो ए डी और बटे में अगर ए बी कर लें तो ये हमारा वन बाय फोर हो जाएगा। वन बाय कितने हो जाएंगे मेरे दोस्त, फोर हो जाएंगे, यानी कि हमारा ए डी वन होगा और पूरा ए बी जो है वो हमारा फोर हो जाएगा। ये हमारा ए, ए हमारा वन होगा और पूरा मेरे दोस्त ये हमारा फोर होगा। आप जानते हो मित्र, जब ए डी बटा ए बी और ए ई बटा ए सी बराबर है, इसका मतलब है कि यहाँ थेल्स थ्योरम काम कर रहा है, और थेल्स थ्योरम का मतलब हुआ कि ये दोनों पैरेलल है। और मेरे भाई अगर ये दोनों पैरेलल है तब तो ये एंगल इसके बराबर संगत कोण से, ये एंगल इसके बराबर संगत कोण से, और ये वाली एंगल तीनों के, दोनों त्रिभुज के लिए इक्वल होगा। तब तो हम यही कहेंगे, आ, मेरे दोस्त देखो इसका तीनों कोण इसके तीनों कोण के बराबर, ए ए ए सिमिलरिटी से सिमिलर हो गया, सिमिलर हो गया है तब तो एक अनुपात चार, एक अनुपात चार, तो ई भी हो जाएगा एक अनुपात चार। अब यही बी सी हमारा बारह सेमी दिया हुआ है, चार का मान मेरे दोस्त एक अनुपात एक अनुपात चार है, ठीक है ना। चार का मान अगर बारह है तो एक का मान तीन सेमी हो जाएगा, ये एक का मान तीन सेमी हो गया। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा। काम करते चलिए और मेरे दोस्त आगे बढ़ते चलिए, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे से आप देखते रहिए मेरे दोस्त, आपको कोई दिक्कत नहीं हो, होगा, ठीक है। ठीक है अमित, हम देखते हैं मेरे दोस्त, डलवा देते हैं उसमें, टेंशन मत लो। अब देखो, किसी धनराशि पर एक निश्चित दर प्रति वर्ष दो वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज बीस सौ पचास है और उतनी ही धनराशि पर उसी रेट से तीन साल का साधारण ब्याज तीन हजार है। बताइए कुल धनराशि क्या होगा। आपसे पहले मैं बता दूं कि साधारण ब्याज हर साल इक्वल होता है, ठीक है। अब साधारण ब्याज इक्वल होता है तो तीन हजार अगर सिंपल इंटरेस्ट है तो मेरे मित्र एक एक हजार तीनों साल हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> पहला साल का साधारण और पहला साल का कंपाउंड इक्वल होता है। अब दो साल का कंपाउंड अगर दो हजार पचास है, जिसमें पहला साल एक हजार है, तो दूसरा साल एक हजार पचास हो जाएगा। आप कहोगे हाँ जी सर बिल्कुल। जानते हो लगातार साल का सीआई दिया रहे ना तो वृद्धि प्रतिशत से रेट निकलता है। तो वृद्धि पचास की है, किससे, एक हजार से और इंटू हंड्रेड, यहाँ पर पाँच परसेंट हो जाएगा। तो पाँच परसेंट हमारा क्या है, रेट है, और जो रेट होता है वो एक साल का साधारण ब्याज या चक्रवृद्धि ब्याज होता है। तो एक साल का साधारण ब्याज कितना है मेरे दोस्त, ये एक हजार है। एक प्रतिशत का मान हमारा दो सौ हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट का मान ये हमारा ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए होगा ट्वेंटी थाउजेंड। आई होप की समस्याएं नहीं होगी। चलिए बढ़ते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर, देखते हैं ये क्या है। हमें कहा गया कि ये दोनों समीकरण के हल ऑप्शन में से कौन होंगे, तो ऑप्शन ही बैठा के चेक कर लीजिए। अगर x का मान दो, y का मान चार अगर रखते हैं, ये एल एच एस बराबर आर एच एस नहीं हो पाएगा। इसको चेक कर लेते हैं, x का मान माइनस दो, ठीक है, y का मान माइनस पाँच, ये भी एल एच एस बराबर आर एच एस नहीं हो पाएगा। अब इसको चेक कर लेते हैं, x का मान माइनस दो रखेंगे अगर तो माइनस चार होगा, यहाँ पर पाँच रखेंगे तो पंद्रह होगा, पंद्रह में चार गया ग्यारह, सेटिस्फाई हो गया। X का मान माइनस दो, y का मान पाँच, माइनस चार और, और माइनस बीस, माइनस चौबीस हो जाएगा। तो इसने मेरे दोस्त दोनों ही इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दिया, इसलिए यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर, ध्यान से देखना मेरे दोस्त, ये बारह नंबर क्वेश्चन क्या है, इस पे थोड़ा जोर दो। कह रहा है कि बारह सेमी व्यास वाले एक बड़े से गोले को पिघलाकर मेरे मित्र तीन गोले छोटे छोटे बनाए जाते हैं, जिनकी जिनका व्यास मेरे मित्र छह और दस सेमी हो, तो तीसरे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। मैं कहता हूं कि अगर मेरे दोस्त यहां पर व्यास है बारह तो त्रिज्या छह होगी, अगर व्यास है छह तो त्रिज्या तीन होगी, और व्यास है मेरे मित्र दस तो त्रिज्या हमारा पांच होगी। जिस गोले को पिघलाया है मेरे मित्र, जिस गोले को पिघलाया है उसकी त्रिज्या छह है, ये होगा गोला का वॉल्यूम। हो गया हाँ सर। जिस आकृति को पिघलाए, एक बड़े से गोले को पिघला करके आप तीन छोटे छोटे गोले बनाए हैं, तब तो बड़े गोले का आयतन तीन छोटे छोटे गोले के आयतन के योगफल के बराबर होगा। तो फोर बाय थ्री पाई, पहले की त्रिज्या मेरे दोस्त तीन है तो तीन का क्यूब हो जाएगा। फोर बाय थ्री पाई मेरे मित्र दूसरे की त्रिज्या पाँच है तो पाँच का क्यूब हो जाएगा, और फोर बाय थ्री पाई तीसरे की त्रिज्या नहीं मालूम कुछ तो आर मान लीजिए, ठीक है। अब देखिए four by three, four by three, four by three से फोर बाय थ्री हमारा कट गया है, ये हमारा दो सौ सोलह हो गया है और ये हमारा सत्ताईस है, ये एक सौ पच्चीस है और प्लस मेरे दोस्त आर क्यूब है। अब यहां से देखिए ये दो सौ सोलह माइनस सात पाँच बारह हो जाएंगे और दो दो चार एक पाँच, ये मेरे दोस्त एक सौ बावन बराबर आर क्यू। ये हमारा हो गया चौसठ, चौसठ का मान आर क्यू हो गया, तो आर का मान कितना होगा चार, यानी तीसरे गोले की त्रिज्या चार होगी। हमें कहा कि उसी तीसरे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर ही तो होता है, तो फोर पाई आर का मान चार, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह चौके चौसठ, ये चौसठ पाई इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। अच्छा लग रहा हो तो लाइक का बटन प्रेस जरूर आप करें, ठीक है। लीजिए इस क्वेश्चन पे आते हैं मेरे दोस्त। हमें कहता है तीन, सात और अट्ठारह से विभाज्य होने वाली सबसे छोटा पूर्णांक कौन होगा? तो किसी संख्या से विभाज्य होने वाली सबसे छोटा पूर्णांक उसका एलसीएम होता है और इन तीनों का एलसीएम 126 हो जाएगा। सी नंबर इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। बढ़िए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। कहता है के के किस मान के लिए ये दोनों रैखिक समीकरण के अनेक हल होंगे। अनेक हल होने का मतलब क्या हुआ मेरे दोस्त? A one upon A two बराबर B one upon B two और बराबर C one upon C two. जानते हो प्रथम समीकरण में x का जो गुणांक है वो तुम्हारा a1 है, दूसरे समीकरण में x का गुणांक ये तुम्हारा a2 है, प्रथम समीकरण में y का गुणांक ये तुम्हारा b1 है और दूसरे समीकरण में y का गुणांक ये तुम्हारा, प्रथम समीकरण में y का गुणांक b1 है और दूसरे में y का गुणांक b2 है। तब तो k स्क्वायर बराबर छत्तीस हो गया, तो k का मान प्लस माइनस छत्तीस। मेरे मित्र ट्राई क्यों करना, एक ही ऑप्शन के अंदर है, लेकिन हमें थोड़ा यहां पर चेक करना होगा कि क्या प्लस छः या माइनस छः में कौन इसको वेरीफाई करेगा। तो आइए ना हम वेरीफाई करके देख लेते हैं। अगर हम k का मान छः लेते हैं तो ये होगा सिक्स एक्स प्लस में थ्री वाई और छः में से तीन गया तो तीन बराबर जीरो होगा, और ये हमारा बारह एक्स और प्लस में सिक्स वाई माइनस छः बराबर जीरो। अब यहां देख रहे हैं कि छः बटे बारह, B one by B two तीन बटे छः, C one by C two minus तीन बटे माइनस छः, ये तीनों हमें बराबर नजर आ रहा है। इसका मतलब साफ हो गया कि मेरे दोस्त ये हमारा के बराबर छः जो है ना ये वेरीफाई कर रहा है। तो के बराबर छः वेरीफाई किया तो हम इसे आंसर लगा दिए। के बराबर माइनस छः ऑप्शन में है नहीं तो टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर चलते हैं।
मेरे दोस्त ये हमारे क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, लिखता है कि निम्नलिखित आंकड़ों का माध्य ज्ञात करें। ये हमारे पास मेरे दोस्त चरमान है, ये अपना चरमान है और ये इसकी फ्रीक्वेंसी है। जल्दी से मेरे दोस्त आपको क्या करना होगा, चरमान इंटू फ्रीक्वेंसी यानी एफ एक्स फाइंड करना होगा। तीन दूनी छः, चार चौको सोलह, तीन दूनी छः, सात चौको अट्ठाईस और मेरे मित्र नौ छः के चौवन। कितने हो जाएंगे? तो हो जाएंगे ये हमारा छः छः बारह, बारह और अट्ठाईस चालीस, चालीस और मेरे दोस्त ये हमारे पास सत्तर, ठीक है। यानी हमारा ये कितना आ जाएगा, एक बार फिर से आप ऐड करके देख लो, तीन दूनी छः, चार चौको सोलह, तीन दूनी छः, सात चौको अट्ठाईस और ये नौ छः के चौवन। मेरे मित्र चौवन और सोलह हो जाएंगे सत्तर, सत्तर और मेरे दोस्त ये अट्ठाईस हो जाएगा अंठानबे और बारह एक सौ दस, ठीक है। एक सौ दस और बटे टोटल फ्रीक्वेंसी, टोटल फ्रीक्वेंसी देखेंगे तो सात दो नौ और नौ और दस उन्नीस। ये इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छे, ये बहुत इजी क्वेश्चन था, लेकिन अब तुरंत एक शानदार सा सवाल आ गया है मेरे दोस्त। इसके अंदर हम देख रहे हैं कि एक वृत्त है जिसके बाहर से एक ट्रायंगल है, ठीक है, और हमें कहा जा रहा है कि सर देखो पी क्यू बराबर इतना, क्यू आर बराबर इतना, आर पी बराबर इतना, पी एस बराबर इतना। आप बताइए पी एस, क्यू टी और आर यू की लंबाई इनमें से कौन होगा। मेथड से बनाओगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं एक सिंपल सी बात आपको बताता हूं, जैसे ये मेरे दोस्त हमारे पास एक, ध्यान से देखना, ये मेरे दोस्त हमारे पास एक वृत्त है और एक वृत्त में <laughs> एक वृत्त के बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई एक समान होती है, ये तो जानते हो आप मेरे दोस्त। इनमें से कोई एक इंफॉर्मेशन उठा के वेरीफाई करा दो। क्या क्या वेरीफाई कराओगे? यही है वेरीफाई कराओगे कि पी क्यू तुम्हारा कितना है, पी क्यू तुम्हारा पंद्रह है, क्यू आर कितना है, ये तुम्हारा दस है, और मेरे दोस्त आरपी कितना है, आरपी तुम्हारा है बारह। बस इसी को वेरीफाई कराना है। अब आप यहां देखो, अगर हम इस ऑप्शन को ट्राई करते हैं कुछ देर के लिए, आपको जिसे ट्राई करना है आप करो, ठीक है, मैं जिसे कह रहा हूं आप ट्राई उसे करके देखो। अब देखो पीएस ये हमारे पास 6.5 है, अब बाह्य बिंदु है तो वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई तो एक समान होगी ही होगी, यानी ये हमारा साढ़े छः तो ये भी हमारा साढ़े छः हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली क्यूटी बराबर साढ़े आठ है, अब क्यूटी बराबर मेरे दोस्त हमारे पास साढ़े आठ है, ठीक है, तो निश्चित तौर पर ये भी हमारा साढ़े आठ ही होगा। आप कहोगे हाँ, एक बार चेक कर लो, साढ़े छः साढ़े आठ बिल्कुल पंद्रह वेरीफाई हो गया, ठीक है। अब मेरे दोस्त वहां क्या देख रहे हो, तीन नंबर में आर यू बराबर साढ़े तीन, अगर ये हमारा साढ़े तीन है तो कन्फर्म ये भी साढ़े तीन होगा। देखो वेरीफाई हुआ क्या, आठ तीन एक, मेरे दोस्त यहाँ देखो आर पी।
कुछ तो गड़बड़ हो गया कहीं पे। ये क्यूटी हमारा कितना है, साढ़े आठ, क्यूटी हमारा साढ़े आठ हो गया, ठीक है। और बारह किसको दिया हुआ है, आरपी हमारा बारह दिया हुआ है, ये आरपी हमारा बारह है। Thank you मेरे दोस्त, ध्यान दो। तो हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि सी नंबर से वेरीफाई नहीं हो पाया, नहीं हो पाया तो कोई बात नहीं है, तुरंत मान चेंज कर लेंगे मेरे दोस्त, इतना हेडेक लेने की जरूरत क्या है। इससे वेरीफाई नहीं हुआ थोड़ा सा, तो चलो इसको चेक कर लेते हैं। पीएस बराबर साढ़े आठ है, पीएस हमारा ये साढ़े आठ है तो कन्फर्म ये भी साढ़े आठ हो जाएगा, ठीक है। फिर क्यूटी, मेरे दोस्त यहाँ पर क्यूटी बराबर साढ़े छः है, अगर हम इसे साढ़े छः कह रहे हैं तो ये भी साढ़े छः हो जाएगा, आठ छः चौदह एक पंद्रह बिल्कुल वेरीफाई हो रहा है। और आर यू हमारा साढ़े तीन है, ये हमारा साढ़े तीन हो गया तो ये भी साढ़े तीन हो जाएगा। तो मित्र मेरे ये बिल्कुल हमारा दस सेटिस्फाई हो गया, इसको देख रहे हैं बिल्कुल हमारा बारह सेटिस्फाई हो गया और ये हमारा पंद्रह भी सेटिस्फाई हो गया। तो ऑप्शन बी ने सेटिस्फाई कर दिया, इसका मतलब ए और सी आंसर नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी ही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। चलो बहुत बढ़िया, बी नंबर सेटिस्फाई किया है इसलिए बी नंबर इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। अब देखो कितना शानदार मेरे दोस्त ये सवाल है, उसको ध्यान दो। कह रहा है कि तीन संख्या का योग दो सौ तिरपन है, ये ए बी, ए बी और सी, इसका जो योगफल है वो दो सौ तिरपन है। क्या कह रहा है, कह रहा है पहली संख्या दूसरी संख्या से दुगुनी है। यहां देखिए पहली, दूसरी और तीसरी, पहली संख्या दूसरी से दुगुनी है, दूसरी को x मान लेते हैं तो उससे दुगुनी ये टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। हमें कह रहे हैं तीसरी संख्या पहली संख्या की एक तिहाई है। एक काम करें मेरे दोस्त, तीसरे को पहले के एक तिहाई करना होगा, तो इसको मेरे दोस्त हम क्या करते हैं ना, यहाँ ध्यान से देखो, एकदम ध्यान से देखो, इसको मित्र हम तीन मान लेते हैं, ओके, और तीन का डबल ही हो जाएगा छह, इसी का मेरे दोस्त वन थर्ड है तीसरा वाला, तो छह का वन थर्ड ये हमारा हो जाएगा दो। क्या इसमें कोई परेशानी है? बिल्कुल भी नहीं। तो पहला वाला दूसरे का डबल है और तीसरा वाला पहले का एक तिहाई है, यानी हम यहां से चाहें तो अनुपात की राशि अगर x मान लें तो तीनों का योगफल हमारा ग्यारह एक्स हो जाएगा, जो मेरे दोस्त हमारा, ठीक है, दो सौ तिरपन है। तो x का मान ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तिया तैतीस, यानी x का मान तेईस हो गया। और जब x का मान हमारा तेईस है तो दूसरी संख्या हमें मांगा गया है, तो तीन गुने तेईस मेरे मित्र उनहत्तर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर हमारा उनहत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलो मेरे दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। टफ करो, कुछ देर में टफ होने लग जाएगा, आप थोड़ा ध्यान दो।
किसी समा यदि किसी समांतर चतुर्भुज का एक कोण दूसरी समांतर चतुर्भुज के छोटे कोण के दुगुने से बारह कम है तो समांतर चतुर्भुज का बड़ा कोण क्या होगा? अब आप ध्यान से देखिए कि आपके पास एक समांतर चतुर्भुज है, एकदम पेशेंस मार के देखना। समांतर चतुर्भुज ए बी सी और डी है। हमें कहता है एक कोण, ठीक है, दूसरे कोण के दुगुने से बारह कम है, तो मेरे <coughs> मित्र छोटे कोण को एक्स मान लेते हैं। अब छोटे कोण के ये दुगुनी से बारह कम है, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन याद ये रखना कि मित्र मेरे किसी समांतर चतुर्भुज के लगातार कोण सप्लीमेंट्री होते हैं, लगातार कोण सप्लीमेंट्री होते हैं, तो ये देखो ये मेरे दोस्त हमारा सप्लीमेंट्री है, यानी दोनों मिलकर 180। अब यहां देखेंगे तीन एक्स माइनस बारह बराबर एक सौ अस्सी, तीन एक्स का मान एक सौ बानवे होगा, एक्स का मान क्या होगा, चौंसठ हो जाएगा। एक्स का मान चौंसठ हो गया है, बड़ा कोण हमसे मांग रहा है, तो चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस और माइनस बारह, ये मेरे दोस्त हमारा कितना हो जाएगा, एक सौ सोलह। यानी इस क्वेश्चन का आंसर एक सौ सोलह होगा। आई होप की समझ में आ रहा होगा। सोन, सोनी राय, आप बैच नंबर बताइए और मैं उसे देख लेता हूं कौन-कौन सा टॉपिक बाकी है, उसको कंप्लीट कर दिया जाएगा। और सोनी राय थोड़ा बात करने का तमीज़ रखिए और ओए मास्टर वर्ड का इस्तेमाल अच्छी बात नहीं है, ठीक है। बाकी आप बताइए कौन-कौन सा टॉपिक बाकी है, अपना बैच नंबर बताइए, उसे तुरंत कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए ताकि मेरे संज्ञान में आएगा कि वो बैच नंबर कौन सा है। आइए ध्यान दीजिए, ध्यान दो। ए बी बराबर सात सेमी, ए सी बराबर आठ सेमी, बी सी बराबर आठ सेमी और बी सी बराबर नाइन सेमी। भुजाओं वाले त्रिभुज के कोनों कोनों से सबसे आ, मेरे दोस्त हमें यहाँ पर किसी त्रिभुज की तीनों भुजा दे दिया गया है। ये क्या हो रहा है, A B, A C, B C, फिर बी सी, ऐसे कैसे हो जाएगा है? रुकिए, एक इन्फॉर्मेशन लगता है दोबारा आ गया है, ठीक है। चलो अब मेरे दोस्त देखो यहाँ पे ए, बी और सी, ये हमारे पास एक त्रिभुज है, ठीक है। बी सी का मान कितने हैं, नाइन है। ए सी, ए बी का मान कितने हैं, सेवन है, और ए सी का मान कितने हैं, एट है, ठीक है। अब कह रहे हैं कि इसको ना छोटे से बड़े की ओर सजाइए। अगर छोटे से बड़े की ओर सजाना होगा तो किसी त्रिभुज में सबसे छोटे कोण, सबसे छोटी भुजा के सामने के कोण सबसे छोटे होते हैं। सात है सबसे छोटा भुजा तो इसके सामने के कोण सबसे छोटे कोण होंगे। ये मंझला भुजा है तो इसके सामने के कोण मंझला हो जाएगा। सबसे बड़का भुजा है तो इसके सामने के कोण मेरे दोस्त सबसे बड़ा हो जाएगा। तो यही यहाँ की सजावट होगी मेरे दोस्त, सी बी ए, और इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए, हो गया। अब आओ मेरे दोस्त इस क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखो। देखो ये क्या लिखता है, एक बैग में 33 से बानवे के बीच की संख्या, 33 से बानवे के बीच की संख्या वाले कुछ कार्ड भरे हुए हैं। यदि बैग में से एक कार्ड निकाला जाता है तो इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या होगा कि उस कार्ड पर मौजूद संख्या पूर्ण वर्ग होगा। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इन दोनों के बीच में बोला है, है ना, 33, बिटवीन 33 और बानवे। जब इन दोनों के बीच में बोला है तो ना इसे कंसीडर करना है ना इसे कंसीडर करना है, यानी हमें 34 से 91 कंसीडर करना है। सबसे पहले ये देखना है कि 34 से 91 में कितनी संख्याएँ होगी, तो उसके लिए लास्ट में से फर्स्ट घटाकर जब नंबर लगातार हो तो last minus first plus one, ठीक है, last minus first plus one कर लेना। ये बानवे और माइनस का चौंतीस हो जाएगा, आठ हो गया। और मेरे दोस्त ये हमारे पास आठ में से तीन गया तो पाँच, यानी अंठावन नंबर आपको टोटल दिख रहा है। ओके, अब देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन तो अंठावन ही दिख रहे हैं। अब रही बात पूर्ण वर्ग संख्या की, ओके, जब पूर्ण वर्ग संख्या की बात करोगे चौंतीस से बानवे के बीच में तो ये आपको दिखेगा छह का स्क्वायर, सात का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर और नौ का स्क्वायर, यही चार संख्याएँ आपको नजर आएँगी। इसका मतलब प्रोबेबिलिटी क्या होने वाला है मेरे दोस्त, इसका मतलब प्रोबेबिलिटी हो जाएगा हमारा चार ही पूर्ण वर्ग संख्या है और बटे total number of term, total number of term 58 ही हो रहा है। ये हमारे पास दो बटे कितने हो जाएँगे 29। अब देखिए ये बी नंबर आंसर तब होता जब मेरे दोस्त बी नंबर आंसर तब होता हमारा जब नंबर ऑफ टर्म कितने होते, फिफ्टी नाइन होते। अब देखिए यहाँ पर इन्होंने कहा कि तैंतीस से बिरानवे के बीच में, और इंग्लिश में लिख दिया है बिटवीन तैंतीस और मेरे दोस्त बानवे। तो जब दोनों के बीच ही रहना है तो ना तैंतीस कंसीडर करेंगे ना बानवे कंसीडर करेंगे, ठीक है, ना तैंतीस कंसीडर करेंगे और ना बानवे कंसीडर करेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अपना मन से कंसीडर हम थोड़ी ना कर सकते हैं। अगर बिटवीन 33 एंड 92 बोला है तो मतलब उन दोनों के बीच में रहना है, तो उन दोनों के बीच में रहना है तो हमें चौंतीस से इक्यानवे तक ही जाना होगा। और चौंतीस से इक्यानवे तक में कितने नंबर होंगे, last minus first plus one, यहाँ से हमारा 58 टर्म हो जाएंगे। ये हमारा एक्यूरेट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ई इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए मेरे दोस्त चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, इसको भी ध्यान से देखिए। अब देखिए ये हमें क्या कह रहा है, थोड़ा ध्यान देना मेरे दोस्त। ये हमसे कह रहा है कि P और Q ने बराबर धनराशि निवेश किया है। P चार माह के बाद उस व्यवसाय से बाहर हो गया है। वर्ष के अंत में व्यवसाय में चौंसठ सौ रुपए की लाभ हुई है। तो बताइए इसमें P का हिस्सा क्या होगा। अब देखो P है और Q है, जहां तक रही बात इन्वेस्टमेंट की, इक्वल इन्वेस्ट किया है यानी कि वन इज टू वन हो जाएगा। जहां तक टाइम की बात रही तो मैं देख रहा हूं चार महीने के बाद P व्यवसाय छोड़ रहा है, यानी P चार महीने रहेगा जबकि Q बारह के बारह महीने रहेंगे, क्योंकि वो तो छोड़ ही नहीं रहा है। ठीक है, तो चार एकम चार, चार तिया बारह हो जाएगा। अगर यहां से प्रॉफिट लोगे तो पूंजी गुना समय लाभ हो जाएगा, पूंजी गुना समय ये मेरा लाभ हो जाएगा। तो मित्र मेरे इस तरीके से हम ये देख रहे हैं, ये मेरा पूंजी, ये दोनों लाभ है। ठीक है, हमें लाभ P का हिस्सा चाहिए। टोटल लाभ चार नजर आ रहा है जो मेरे मित्र चौसठ सौ है, एक रेशियो का मान हमारा सोलह सौ होगा। हमें P का लाभ चाहिए जो एक है और एग्जैक्ट ये सोलह सौ। इस क्वेश्चन का आंसर है, कहीं से भी आपको तकलीफ नहीं होना चाहिए। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। ठीक है भाई, अब देखो अगला सवाल क्या है हमारा, 22 नंबर क्वेश्चन। 22 नंबर क्वेश्चन कहा कि एक सम प्रिज्म का आधार चतुर्भुज ABCD है। माना कि AB बराबर 9, BC बराबर 14 और CD बराबर 13, DA बराबर 12 है। DAB हमारा 90 डिग्री है। प्रिज्म का आयतन सत्तर सौ, सॉरी, बीस सौ सत्तर घन सेमी है। पा, पार्श्विक है ना, पार्श्विक बोल रहा है, यानी कि आपका कर्व सरफेस एरिया बताने के लिए। सबसे पहले आपको यह देखना होगा कि 90 डिग्री कौन सा एंगल है, DAB, DAB 90 है। DAB 90 कहने का मतलब ये हुआ कि ये शेप में ऐसा डायग्राम कहीं पे बनेगा, ठीक है, जहां पे मेरे दोस्त ये हमें D, A और B ये हमें 90 नजर आएगा। ठीक है, इसके बाद मेरे दोस्त देखो हम इंफॉर्मेशन देख रहे हैं कि हमारा ए बी नाइन है तो ए बी हमारा नाइन हो गया। और मेरे दोस्त ए डी ए डी हम देख रहे हैं कि हमारा बारह है, ठीक है। और और क्या? सी डी हमें तेरह दिख रहा है और बी सी हमें चौदह दिख रहा है। तो मेरे दोस्त चतुर्भुज है तो निश्चित तौर पर चार भुजा से बनेगा। तो इस प्रकार से हमारा चतुर्भुज बन गया है। ए ए बी यहाँ पे सी होगा तब ना डी होगा। तो बी सी बराबर कितना है? चौदह, और सी डी बराबर हमारा है तेरह, है ना। ये किसी प्रिज्म का बेस है, ओके। और याद रखिएगा प्रिज्म का वॉल्यूम क्या होता है मेरे दोस्त, एक्चुअल में बेस एरिया और इनटू हाइट, यही हमारा वॉल्यूम होता है। अब बेस में मेरे दोस्त हमारे पास क्या है, अब बेस में हमारे पास क्या है मेरे दोस्त, एक चतुर्भुज है जिसमें ये बारह है, ये नौ है, ठीक है भाई। अरे ये जो चतुर्भुज है ना, बेस एरिया क्या होगा, इसी चतुर्भुज का एरिया होगा। तो चतुर्भुज का एरिया दो त्रिभुज से, दो त्रिभुज से ही चतुर्भुज बना है। बारह नौ तो ट्रिपलेट से ये हमारा पंद्रह हो जाएगा। आप कहोगे हाँ जी सर। अब इसका एरिया क्या होगा, एक बट्टे दो लंब गुने आधार, तो एक बट्टे दो लंब गुने आधार करोगे, बारह नौ एक सौ आठ, एक सौ आठ का आधा कितना हो जाएगा, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर एरिया इसका हो जाएगा। रही बात इसकी एरिया का, तो याद रखना एक एक त्रिभुज ऐसा है जिसकी भुजा तेरह चौदह पंद्रह होगा, तो आप हीरोन्स फॉर्मूला से एरिया निकाल के देखना चौरासी ही आएगा। तेरह चौदह पंद्रह त्रिभुज का एरिया जो है चौरासी ही आएगा। अब हमारा बेस एरिया, बेस एरिया में ये पूरा चतुर्भुज का एरिया आएगा, जिसमें मेरे मित्र हमारा चौवन भी आएगा और हमारा चौरासी भी आएगा, और इंटू ये हमारा हाइट है बराबर वॉल्यूम, वॉल्यूम हमारा दिया हुआ है दो हज़ार सत्तर। हम ये देख रहे हैं कि मेरे दोस्त ये एक सौ अड़तीस और इंटू हाइट बराबर हो जाएंगे दो हज़ार सत्तर। अब यहां से अगर कोई कटने वाला है तो काटने की कोशिश कीजिए। अब ये देखिए उनहत्तर दूनी और उनहत्तर से ये तीन बार में जाएगा, यानी कि यहाँ पे हाइट हमारा पंद्रह हो जाएगा। अब मेरे दोस्त रही बात कर्व सरफेस एरिया, तो कर्व सरफेस एरिया क्या होगा? कर्व सरफेस एरिया जब हम बात करेंगे तो ये हमारा होता है आधार का परिमाप, पेरीमीटर ऑफ बेस और इनटू मेरे दोस्त हाइट। तो देखिए आधार का परिमाप, आधार में चतुर्भुज है, चारों भुजा का योग परिमाप होगा, तो 12 और 9 21, 21 और 13 मेरे मित्र 34, 34 और 14 हो जाएगा 48, ये 48 हो गया। और हाइट कितने हैं, हाइट हमारा 15 है, पंद्रह अठे एक सौ बीस, पंद्रह चौके साठ, साठ और बारह हो जाएगा बहत्तर, यानी 720 इस क्वेश्चन का आंसर आया। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर होगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा लगता है पानी की जरूरत होगी, गर्म पानी की।
अब मेरे दोस्त यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिए, थोड़ा ध्यान दीजिए। ये हमारा two x two x two x, मित्र मेरे ये टू एक्स है तो ये भी टू एक्स होगा, ये टू एक्स है तो ये भी टू एक्स होगा, ये भी टू एक्स है तो ये भी टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए रेखा पर 180, अब रेखा पर 180 अगर बनाएंगे तो दो दो चार दो छह दो आठ दस दो बारह, बारह एक्स रेखा पर 180 लेकिन बिंदु पर 360, तो मित्र मेरे यहां से x का मान कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। हमें x का ही तो मान मांगा है, ये हमारा आंसर 30 हो जाएगा। क्या ही सोचना है इतना, ठीक है। चलो अगले सवाल पे आते हैं। अब देखिए ये क्या लिखा है मेरे दोस्त, हमें कहता है कि यदि दो चर, यदि दो चर वाले रैखिक समीकरण के युग्म संगत हों तो दोनों प्रकार, तो दोनों समीकरण द्वारा प्रस्तुत रेखाएं क्या होगी। अब देखो दो समीकरण संगत कब होगा, संगत तब होता है जब दोनों एक दूसरे को टच करता है, और टच दो ही स्थिति में करता है, या तो एक बार टच करेगा या मेरे दोस्त सीधे सीधे क्या हो जाएगा, ओवरलैप ही हो जाएगा। यानी दो ही स्थिति में ये टच करता है, एक, एक पर, प्रतिच्छेदी होने की स्थिति में टच करता है और एक मेरे दोस्त संपाती होने की स्थिति में टच करता है। सं-, संपाती मतलब क्या, कोइंसिडेंट, कोइंसिडेंट, और प्रतिच्छेदी मतलब क्या होता है, इंटरसेक्टिंग, ठीक है मेरे दोस्त। तो हम यहाँ पर यह कहेंगे कि संगत का मामला दो, दो जगह पे होता है, एक इंटरसेक्टिंग पर और एक कहाँ, कोइंसिडेंट यानी संपाती पर। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा सी नंबर हो जाएगा, सी इस क्वेश्चन का आंसर होगा। लेकिन मेरे दोस्त एक बात बताऊं, कहोगे क्या मेरे दोस्त, गलत तो हमारा ए भी नहीं है, क्योंकि प्रतिच्छेदी होने की स्थिति में भी ये आ, मेरे दोस्त संगत होते हैं और प्रतिच्छेदी और संपाती इस स्थिति में भी संगत होते हैं। तो सही तो हमारा ए और सी दोनों है। तो कायदे से इस क्वेश्चन का आंसर हमें क्या जाना चाहिए था, कायदे से इस क्वेश्चन का आंसर हमारा डी नंबर होना चाहिए था। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अब मेरे दोस्त इसको देखते हैं ये हमारा क्या है। अब सबसे पहली बात मेरे दोस्त मैं आपको एक चीज बताता हूं, कहोगे क्या? अब कुछ बात को आपको मेरे दोस्त ध्यान रखना होगा। आप कहोगे कुछ बात क्या ध्यान रखना होगा? कुछ बात ये ध्यान रखना होगा कि इंटरमीडिएट के जो क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं, कल से कौशलेंद्र सर उसे आपके सामने सॉल्व करने लगेंगे ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अरे बीपीएससी न है जी, एमडी स्वाकर आलम, ये बीपीएससी है, रेलवे एसएससी नहीं ना है कि दोनों जिसमें है वही आंसर होगा। यहाँ पर एक में एक है, दूसरा में दो है, तो दोनों ही आंसर चला जाता है। ठीक है।
चलिए इसको ध्यान दीजिए। अगर कोई क्वेश्चन मैंने स्किप किया होगा तो इलेवेंथ ट्वेल्थ वाली होगी, जिसको कल से कौशलेंद्र सर हमारे साथ रहेंगे और आपको पहले पहले इलेवेंथ ट्वेल्थ के क्वेश्चन से ही आ, मेरे दोस्त आपका भेंट कराया जाएगा। देखिए सबसे पहली बात, हमारे पास ये एक गिवन इंफॉर्मेशन है, ठीक है, गिवन इंफॉर्मेशन हमें पहले इसको सेटिस्फाई कराना होगा और जैस जिससे ये सेटिस्फाई होगा वही क्वेश्चन पार्ट में हमें डालना होगा। तो हम तो यही देख पा रहे हैं कि अगर हम यहाँ पर x का मान वन दे दें और थीटा का मान जीरो डाल दें तो ये सेटिस्फाई हो जाएगा। कैसे सेटिस्फाई हो जाएगा? वन प्लस वन और इधर हो जाएगा two into cos zero degree का मान वन, एल एच एस बराबर आर एच एस, यानी कि x का मान वन और थीटा का मान जीरो रखने पर ही सेटिस्फाई हो गया। अब x का वही मान वन यहाँ पे रख दीजिए। अब x का मान जैसे ही यहाँ पे वन रखेंगे, वन प्लस वन ये कितने हो जाएंगे? दो हो जाएंगे, ठीक है। अब देखो दो तो हमारा आंसर आ गया, अब कौन सा ऑप्शन दो बनाएगा? अब देखो यहां पर अगर हम थीटा का मान जीरो डिग्री रखेंगे तो ये तो साइन जीरो जीरो ये तो दो बनाएगा नहीं, लेकिन यहां पर थीटा का मान जीरो रखेंगे कॉस जीरो वन हो जाएगा, तो टू इंटू वन ये हमारा दो बिल्कुल बना देगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। जब हम रात्रि सेवा में आपके सामने आ चुके हैं तो तमाम चीज आपके लिए हम कर देंगे एग्जामिनेशन तक में, जिसकी आप हमसे उम्मीद किए भी होंगे और नहीं भी किए होंगे, ठीक है। अब देखिए अल्फा और बीटा इस द्विघात समीकरण के मूल हैं, तो alpha cube plus beta cube का मान क्या होगा? सबसे पहली बात यहां से अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, माइनस बी और बाई ए यानी दो हो जाएगा, और अल्फा इंटू बीटा क्या होगा, सी बाई ए, ये हमारा फोर हो जाएगा। अब आप इसको देखिए कि अल्फा क्यू और प्लस बीटा क्यू बराबर क्या होगा, अल्फा प्लस बीटा का whole cube minus three alpha beta और इंटू अल्फा प्लस बीटा। अब देखिए अल्फा प्लस बीटा का होल क्यू दो का क्यू आठ हो जाएगा, तीन गुने अल्फा बीटा हमारा चार है और अल्फा प्लस बीटा हमारा दो है। फाइनली हम देख रहे हैं बारह दूनी चौबीस, यानी कि मेरे दोस्त ये हमें यही दिख रहा है कि ये हमारा माइनस का सोलह है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा माइनस सोलह हो जाएगा। सबने मेरे दोस्त काम किया है और आपका सही हो भी गया। अब ये देखिए मेरे दोस्त हमारे सामने किसी वृक्ष की ऊपरी हिस्सा जो आंधी आने से टूट गई, वृक्ष का ऊपरी हिस्सा मेरे दोस्त ये, और ये आंधी आने से टूट गई और टूटा हुआ हिस्सा इस कदर जमीन पर झुक गया।
टूटा हुआ हिस्सा इस कदर जमीन पर झुक गया कि इसका शिखर जमीन को छूने लगा। जहां ये जमीन को छू रहा है वो वृक्ष की जड़ से 20 रूट थ्री मीटर की दूरी पर है। ये वृक्ष का शिखर जमीन के साथ 30 डिग्री का कोण बना रही है। अब आप बताइए मित्र मेरे, जो टूटा है वही तो झुका है। कहिएगा हाँ, टूटा हुआ और झुका हुआ चीज सेम है। तीस के लिए लंब भी एक, लंब एक आधा रूट थ्री, कर्ण कितने होंगे दो, तो रूट थ्री का मान बीस रूट थ्री, एक का मान हो जाएगा बीस। अब दो ये है, अरे तीस के लिए लंब वन आधा रूट थ्री कर्ण दो, ये दो तो हमारा ये भी दो होगा। पूरा हाइट वृक्ष का कितना हो जाएगा दो और एक मेरे मित्र तीन रेशियो। अब आप ही बताइए, जब एक का मान बीस तो तीन का मान क्या होगा, साठ हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा साठ हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलो समझ में आ रहा है आप लोगों को? अरे बिल्कुल जीतू भाई, मैंने आपके मैसेज को देख लिया है। ओके, आप टेंशन मत लो। एक संदूक में दो नीली और सात लाल गेंदें हैं, इनमें से दो गेंद चुनी जाती है। कम से कम एक गेंद नीला हो, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगा? कम से कम एक गेंद नीला होने का मतलब है कि दोनों भी नीला होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरे दोस्त कम से कम एक नीला होगा तो दुए गुण नीला है, दो गेंद निकाले हैं कम से कम एक नीला, तो टोटल झोला में दो ही नीला है। तो भैया जिस समय निकाली गई दो गेंद निकाले हैं ना, जिस समय एक नीला होगा तो एक मेरे दोस्त लाल में से होगा, या दोनों के दोनों नीला होगा तो लाल में से एक भी नहीं होगा। और बाई टोटल इवेंट, तो टोटल मेरे दोस्त सात और दो नौ, कितने निकाले हैं, दो निकाले हैं। यही हमारी प्रोबेबिलिटी होगी। अब ये हमारी प्रोबेबिलिटी है, ध्यान से थोड़ा देखना, सात दूनी चौदह, और मित्र मेरे ये टू सी टू, यहाँ ध्यान दो, ये हमारा दो two C one two, seven C one seven, तो सात दूनी चौदह हो जाएगा, प्लस ये वन और ये हमारा वन, तो वन इंटू वन ये हमारा वन रहेगा, और ये nine into eight upon two हो जाएंगे। फाइनली ये हमारा पंद्रह और नीचे में चार, ये छत्तीस दिखेगा, यानी पाँच और बटे बारह इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। एकदम मेरे दोस्त लाइक और बटन का प्रेस, कमेंट लाइक का बटन प्रेस होते, होते रहना चाहिए, तभी जाके हमारे को मन लगेगा और गर्दा उड़ा दिया जाएगा। ध्यान दो, जैसे जैसे रात बीतती जाएगी मेरा फॉर्म बढ़ता जाएगा। आप बस लगातार बने रहो और देखो फिर क्या होता है।
ध्यान दो, यदि किसी समांतर श्रेणी का नौवां पद पैंतीस और उन्नीसवां पद पचहत्तर तो बीसवां पद क्या होगा? उन्नीसवां पद बोले तो ए प्लस अट्ठारह डी, ये हमारा सेवेंटी फाइव है, और नौवां पद बोले तो ए प्लस सत्रह डी, मित्र मेरे ये हमारा थर्टी फाइव है। अब आप यहाँ ध्यान से देखिए, क्या जैसे ही कैंसिल आउट करेंगे ये डी बराबर हमारे पास चालीस हो जाएंगे। अब डी का मान हमारे पास चालीस हो जाएगा। ध्यान से मेरे दोस्त इसको समझना होगा। अब अगर ए का मान निकालते हैं तो ए प्लस ये तो कुछ गड़बड़ हो गया मेरे दोस्त, देखना पड़ेगा ढंग से। क्या नौवां पद, ओहो हो हो, यहीं पे गड़बड़ हुआ है कहीं पे, अभी तो लगा, अरे उन्नीसवां पद पचहत्तर है तो ए प्लस अट्ठारह डी सेवेंटी फाइव और नौवां पद पैंतीस है, ए प्लस आठ डी बराबर थर्टी फाइव। घटाइए, जैसे ही आप घटाएंगे कैंसिल आउट होगा, दस डी बराबर ये हमारा चालीस हो गया, तो डी का मान हमारा चार हो जाएगा। और जब मेरे दोस्त डी का मान चार हो जाएगा तो ये ए रहा और अट्ठारह गुने डी का मान चार बराबर सेवेंटी फाइव, तो मेरे दोस्त ए का मान क्या होने वाला है, थ्री होने वाला है। अब ए का मान थ्री हो गया, हमें बीसवां पद चाहिए, बीसवां पद, तो देखो बीसवां पद क्या होगा, ए प्लस उन्नीस डी, ए हमारा तीन है, उन्नीस गुने डी का मान चार है, ये तीन प्लस उन्नीस चौको छिहत्तर, ये उन्यासी हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर सेवेंटी नाइन हो जाएगा। हाँ मेरे दोस्त बिल्कुल, हाँ कोई बात नहीं है, बढ़ते चलो। अरे सब दिन एक जैसा क्वेश्चन थोड़ी ना रहता है, कभी क्वेश्चन हार्ड, कभी मॉडरेट, कभी लो, सब चीज मिला के मेरे दोस्त एग्जामिनेशन में आता है। एग्जामिनेशन के सारे क्वेश्चन ही हार्ड थोड़ी ना होते हैं। अब जिनको लगता है कि ये सब बकवास है, कोई बात नहीं, आप बिल्कुल भ्रमण कीजिए, ठीक है, हर तरह का चीज दिया जाएगा ना, सिलेक्शन में एक ही प्रकार के क्वेश्चन उत्तराधिकारी नहीं होते। चलिए अब इसको देखते हैं मेरे दोस्त, ये हमारा क्या है। कहता है एक बुनकर एक सौ पचास की कीमत पर, ठीक है, दुकानदार को एक साड़ी बेचता है और पच्चीस प्रतिशत लाभ कमाता है। दुकानदार तीस प्रतिशत लाभ के साथ वही साड़ी एक ग्राहक को बेचता है। यदि बुनकर सीधे सा ग्राहक को साड़ी एक सौ अस्सी में बेच सकता था तो लाभ प्रतिशत और ग्राहक का लाभ कितना होगा? तनिक सोचिए मेरे दोस्त, क्या एक ग्राहक है, ठीक है, एक ग्राहक, इसने क्या किया, 25% का लाभ लेकर मेरे दोस्त इसने 150 रुपए में बेच दिया है दुकानदार को, और दुकानदार ने क्या किया है मेरे दोस्त, इस पर 30% का लाभ लेकर के बेच दिया है ग्राहक को। तो डेढ़ सौ का तीस परसेंट पैंतालीस हो जाएगा, पैंतालीस जोड़ देंगे तो वन नाइन्टी फाइव ये मेरे दोस्त ग्राहक को मिल जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए ग्राहक ने दिया है दुकानदार को, सॉरी ग्राहक नहीं, बुनकर, मेरे दोस्त बुनकर, बुनकर दुकानदार को, दुकानदार ग्राहक। क्या कोई दिक्कत है? नहीं। अब क्वेश्चन यहां पर स्पष्ट कहा कि ये बुनकर डायरेक्ट ग्राहक को 180 में बेच सकता था, ठीक है। अब आप बताइए मेरे दोस्त, अगर, अगर ये बुनकर डायरेक्ट 180 में ग्राहक को बेच सकता था तो क्या प्रॉफिट होगा, ग्राहक का लाभ क्या होगा? तो मेरे दोस्त आप खुद भी इस बात को समझ सकते हो और समझने की कोशिश करना भी चाहिए। कितना? हाँ, अब पहली पहले तो यहां देखो, क्या देखोगे, बुनकर का सीपी देख लो। बुनकर ने 150 रुपए में बेचा है, कितना का लाभ लेकर, 25%। तो ये बुनकर का एसपी है, 25 के लाभ वाला। 25 के लाभ वाला एसपी को हम 125% कहते हैं। सीपी निकालेंगे तो 100% का मान, यानी यहां से 120 नजर आएगा। इसका मतलब बुनकर को बनाने में खर्च 120 आया था। अगर ये डायरेक्ट मेरे दोस्त ग्राहक को 180 में बेच देता तो बुनकर का लाभ प्रतिशत क्या होता? जो बेच र-, जो ध्यान दो मेरे दोस्त, जो आदमी खरीद बनाया 120 में, बेचता अगर 180 में तो डायरेक्ट इसको 60 की प्रॉफिट हो जाती। कितना की वस्तु, 120 की वस्तु इंटू हंड्रेड, यानी इसका 50% लाभ हो जाता। और बाकी मेरे दोस्त यहाँ पर अगर हम देखें कि लाभ में अंतर कितने का हो जाता, तो लाभ में अंतर मेरे दोस्त 15 का हो जाता। यानी इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 50% और 15, 50% और 15। ठीक है मेरे दोस्त, चलो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। चलो तो ये मेरे दोस्त हमारे पास 40 नंबर क्वेश्चन है और इसके बाद तुरंत बाद मेरे दोस्त हम प्रवेश करेंगे। कहाँ प्रवेश करेंगे तुम देख ही रहे हो। इसका फटाफट फटाफट मेरे दोस्त कुछ क्वेश्चन इसमें से सॉल्व करेंगे ताकि आपको काफ़ी मजा आएगा। रुक्मिणी पब्लिकेशन की जो बुक अपना आया है प्लेटफॉर्म वाली, इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले मेरे दोस्त आप इस क्वेश्चन को देख लो, ये क्या है, देखो हो क्या रहा है, पहले पहले समझो।
कहता है कि रमन प्रतिदिन सात बजकर चालीस मिनट पर घर से निकलता है और अपने कार्यालय नौ बजकर छियालीस मिनट में पहुंच जाता है। सात बजकर चालीस मिनट में निकलना और नौ बजकर छियालीस मिनट में पहुंचना, यानी मित्र मेरे दो घंटे छह मिनट, और दो घंटे छह मिनट का मतलब हो जाएगा एक सौ छब्बीस मिनट, ठीक है, एक सौ छब्बीस मिनट, यानी अपने गंतव्य पर जाने में 126 मिनट का टाइम लेता है। लेकिन अब क्या हुआ, एक विशेष दिन दो प्रकार की घटना घटी। एक विशेष दिन क्या हुआ, अपने निर्धारित समय सात चालीस से निकला, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक चौथाई दूरी सामान्य चाल के छह बटा सात चाल से यात्रा किया है। अब आप बताइए, क्या मेरे मित्र जानते हो टोटल दूरी जाने में अगर 126 मिनट लग रहा है तो कोई अगर आधा दूरी जाएगा ना तो इसका आधा टाइम तिरसठ मिनट उसको लगेगा। यानी कुल दूरी का जितना हिस्सा आप जाइएगा, लगे समय का उतना ही हिस्सा आपको समय लगेगा। तो पहले ये एक चौथाई दूरी तय कर रहा है तो एक चौथाई समय भी लगेगा। तो मेरे मित्र यहाँ पर 126 मिनट, तो 126 मिनट लगता था पूरा दूरी तय करने में, गया तो एक ही चौथाई, तब तो इसका एक चौथाई समय ही लगेगा, है ना। अब एक चौथाई समय भी लग जाता तो कुछ और बात थी। इसने साथ में एक और ड्रामा किया, स्पीड को छह बटे सात कर लिया। स्पीड को छह बटे सात करोगे तो समय सात बटे छह लगेगा, क्योंकि चाल के इन्वर्स रेशियो में समय लगता है, ठीक है। अब रही बात शेष दूरी की, तो मित्र मेरे 126 मिनट पूरा दूरी जाने में लगता है, उसका एक चौथाई अगर आप यहाँ कवर कर लिए हैं तो तीन चौथाई समय का यूज अभी और करना है। लेकिन इस बचे हुए तीन चौथाई समय में भी एक ड्रामा हुआ है, यहां पर आपने स्पीड को छह बटा पांच कर लिया है। स्पीड को छह बटा पांच करोगे तो मेरे मित्र टाइम आपको पांच बटे छह उल्टा रेशियो में लगेगा, ठीक है। और इस तरीके से मेरे दोस्त आज पूरी यात्रा कवर हो गई। आप यहां से देखोगे छह से ये कट जाएगा मेरे दोस्त, किस बार में 147 अपॉन फोर हो जाएंगे। और यहां अगर हम देखते हैं तो ये हो जाएगा हमारा 15, 15 एकम 15 और 15 दूनी 30 और एक इकतीस बटे चार। अब यहां से देखिए सात पांच बारह, पांच और एक छह और ये हो जाएगा मेरे मित्र चार बटे इतना बटे चार, यानी दो सौ इकतीस बटे दो इतना मिनट। मेरे मित्र पूरा पूरा देखोगे तो ग्यारह दूनी बाईस, पांच दूनी दस, ठीक है, यानी एक सौ पंद्रह पूर्णांक एक बटा दो मिनट। तो एक सौ पंद्रह मिनट तो पूरा पूरा लगा है और एक बटा दो मिनट का मतलब तीस सेकेंड होता है, ठीक है। अब रही बात मेरे दोस्त, तो कितने बजे आज यात्रा संपन्न होगी? तो देखिए सात बजकर चालीस मिनट और जीरो सेकेंड पर यात्रा प्रारंभ हुई। एक घंटा पंद्रह मिनट और पैंतीस सेकंड का मतलब है, सॉरी एक सौ पंद्रह मिनट का मतलब ये हुआ, एक सौ पंद्रह मिनट तीस सेकंड का मतलब एक सौ पंद्रह मिनट में साठ मिनट बराबर एक घंटा हो जाएगा। साठ मिनट हटा दो तो बचेगा पचपन मिनट, ठीक है। और मेरे मित्र कितना, तीस सेकेंड। तो अब हम यहाँ से देखें अगर तो ये हो जाएगा एक घंटा पचपन मिनट और मेरे मित्र तीस सेकेंड। अगर इसे ऐड करना हो तो ये हमारा तीस तो हो ही जाएगा, ये हमारा पाँच हुआ। पहली बात सुन लो, ये चालीस और पचपन पंचानवे, पंचानवे मिनट में, पंचानवे मिनट साठ मिनट का एक घंटा होता है, तो एक घंटा इसको फॉरवर्ड कर दीजिए, तो पंचानवे मिनट में साठ मिनट इसको फॉरवर्ड कर दिए, बच गया यहाँ से केवल पैंतीस मिनट, और ये हमारा हो जाएगा नौ, यानी नौ बजकर पैंतीस मिनट और तीस सेकेंड, यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। It's a very very important और आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है।